Good morning dear student, आज हम क्लास नाइन के मैथ्स के क्वेश्चन नंबर एट का जो बचे हुए पार्ट्स हैं वो करवा देते हैं। अब हम लोगों ने triangle A M C congruence to B M D ये भी प्रूव किए थे, angle D B C is a right angle triangle ये भी प्रूव किए थे। अब थर्ड पार्ट देख लीजिए आप, इसमें थर्ड पार्ट ये कह रहे triangle D B C congruence to triangle A C B, ये कॉन्ग्रुएंस है कि नहीं है। डी बी सी यहाँ पे डी बी सी ये कॉन्ग्रुएंस है कि नहीं है ए बी सी का, हमें ये चेक करना है। और एक चीज़ गिवन है ये चेक करना है, C M equal to one half of A B है कि नहीं वो चेक करना है। अब हमें कहाँ पे जाना पड़ेगा, triangle proof in triangle in triangle D B C and triangle कौन से वाले ट्रायंगल में, ए बी सी में, ए बी सी में, ठीक। अब हम लोग इन ट्रायंगल डी बी सी और ए बी सी में हम लोगों ने देखना है कि भाई दोनों कॉन्ग्रुएंट्स है कि नहीं है। अब यहाँ पे कॉन्ग्रुएंट्स है कि नहीं है वो चेक करने के लिए तो हमें दो साइड एक एंगल या एक दो एंगल एक साइड ऐसे चाहिए। अब यहाँ पे आप लोग देख लीजिए D B equal to A C, हम लोगों ने ये पहले वाले पार्ट फर्स्ट में क्या किए थे, इस पार्ट में हम लोगों ने प्रूव किए थे। हम ऐसे लिखते हैं D B equal to A C from part first, ठीक। Angle D B C, angle D B C equal to angle A C B, D B C equal to A C, यहाँ पे देख लीजिए angle D B C equal to A C B, ये दोनों भी हम लोगों ने सेकंड पार्ट में किए थे, ईच 90 डिग्री आ रहा था, ठीक। या तो आप ऐसे लिखिए angle D B C equal to angle A C B each 90 degree from second, ये हो गया आपका। अब D B C, D B C A C B, B C B C क्या आ रहा है, दोनों में कॉमन आ रहा है, B C equal to B C common, ये हो गया आपका। Therefore triangle D B C congruence to triangle कौन सा, A B C, A B C by किससे, साइड एंगल साइड से, साइड एंगल साइड से। ये हो गया आपका प्रूफ से थर्ड पार्ट। हम्म, ठीक। अब इसके बाद फोर्थ पार्ट हम प्रूव कर देते हैं। फोर्थ पार्ट में कह रहे C M equal to half of A B. यहाँ पे देख लीजिए, सी एम हमें चेक करना है ये हाफ ऑफ ए बी है कि नहीं है। ठीक, अभी अभी हम लोगों ने ट्रायंगल इस पार्ट में देखा था, डी बी सी कॉन्ग्रुएंट्स है किसके, ए बी सी के। जब ये कॉन्ग्रुएंट्स होता है तो बाकी पार्ट्स सी पी सी टी से करस्पॉन्डिंग पार्ट्स इनके क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब D C equal to A B, ये दोनों इक्वल्स होंगे, ताकि ये दोनों, अ, ट्रायंगल्स क्या हुए थे हमारे पास, अ, सिमिलरिटी हो गए थे बाय, अ, साइड एंगल साइड से। इसका मतलब from part third we have prove it, we have prove it triangle D B C congruence to triangle A B C. इसका मतलब ये हुआ A B equal to D C, D C equal to A B by C P C T C. ठीक, ये हुआ। अब ये ए बी देख लीजिए, ये दोनों तो इक्वल हो रहा है, ए बी और डी सी। अब मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, A B equal to M C plus D M. D C के जगह पे मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, ये लिख सकते हैं ना, क्यों नहीं, D M plus M C equal to A B. For example ये टोटल आपका फाइव, टोटल सिक्स सेंटीमीटर है। ये यहाँ पे एक एग्जांपल से समझ, समझा देता हूँ। डी सी आपका क्या है, सिक्स सेंटीमीटर है, ठीक, DC आपका सिक्स सेंटीमीटर है। फिर मैंने क्या किया, DC को ब्रेक डाउन किया। DC बनाने, DC की लाइन पे हमारे पास और एक लाइन आ रहा है DM और MC, इन दोनों को मिला के DC बन रहा है। इसका मतलब DM ये में three plus three equal to फिर से क्या बनेगा, सिक्स सेंटीमीटर। यही हुआ यहाँ पे DM equal to MC equal to AB, DM plus MC equal to AB. अब यहाँ पे देख लीजिए DM equal to यहाँ पे गिवन है, DM equal to MC हमारे पास क्या है, गिवन है। इसका मतलब हम इसके जगह पे DM equal to MC given है, गिवन, ठीक, ये आपके पास गिवन। DM के जगह पे मैं MC लिख सकता हूँ, MC plus MC equal to क्या हुआ, AB। MC plus MC क्या होता है, twice of MC, twice of MC equal to AB। ये हुआ MC या CM, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, CM लिखा हुआ है। चलो इसको हम चेंज कर देते, CM, C को आगे कर दिया, M को C के जगह पे ले लिया, CM equal to. अब ये किस चीज़ में, डिवाइड में, डिवाइड में अगर कहीं जगह लेफ्ट साइड है तो हम राइट साइड ट्रांसफ़र कर देते हैं, किस में, मल्टीप्लाई में, मल्टीप्लाई से किस में चेंज होगा, डिवाइड में, हाफ ऑफ ए बी। ये हुआ आपका क्वेश्चन नंबर एट का सेकंड और थर्ड का प्रूफ, ये देख लीजिए ठीक से, ये हुआ आपका प्रूफ। आज के लिए इतना, thank you.